Hello friends, welcome back to my channel Life Simplified by Sarika. Thank you so much, आप लोगों ने मुझे मेरे पहले व्लॉग को बहुत अप्रिशिएट किया। आज के वीडियो का टॉपिक है adoption process of a child in India by Cara.
क्या क्या प्रोसेस होती है वो देखते हैं हम Form फिलिंग के लिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, गूगल पे डालेंगे Cara, C A R A Cara, website डाली तो भी चलता है, लेकिन ये ईजीएस्ट बता रही हूँ आपको। ओके, पेरेंट्स पे क्लिक किया, इस पेज पे ये इतने टाइप होते हैं जो एक एक नीचे लिखे हैं, इतने टाइप होते हैं Adoption के। इस टाइप में मैं आपको फर्स्ट वाला टाइप दिखा रही हूँ, रेसिडेंट इंडियन पेरेंट्स, उसकी Form फिलिंग प्रोसेस में आपको समझा रही हूँ। रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करना है, ये हो गया आपका form open. Okay, step by step दिखाती हूँ। ये यहाँ पे मैरिड क्लिक करना है, क्योंकि मैं मैरिड कपल का ही दिखा रही हूँ इसलिए सीधा बोला। ओके, डेट ऑफ मैरिज डाल देंगे, स्टेटस पे कपल डाल देंगे। यहाँ पे मेल के नीचे जितने भी हैं आपके इन्फो मांगेंगे वो उतनी सिर्फ फिल करते जाइए please. Date of birth, occupation, place of work accordingly fill करते जाइए। हस्बैंड की यहाँ पे आएगी, वाइफ की। ओके, अकॉर्डिंगली आपको वो फिल करते जाना है। यहाँ पे एनुअल इनकम वो फिल करना ही है और जो है वही फिल करना है, क्योंकि आपको एनुअल इनकम के प्रूफ के भी पेपर सबमिट करने होते हैं तो ये टैली हो जाएगा, इसलिए जो है वही फिल कर दीजिए। और फिर यहाँ पे आएंगे चिल्ड्रंस, अगर आपके पहले होंगे तो अकॉर्डिंगली आप फिल कर दीजिए। ओके, नहीं होंगे तो ज़ीरो डाल दीजिए। रेसिडेंस एड्रेस में अगर आपका परमानेंट एड्रेस है तो आप डालेंगे, नहीं है तो टेम्परेरी डालेंगे, no issue. In case profile आने से पहले आपका एड्रेस चेंज हुआ आप अपडेट कर सकते हो। ओके, मैं यहाँ पे आगे के लिए सिलेक्ट करके रखती हूँ, डिस्ट्रिक्ट आएगा पुणे। ओके, तो mail ID, PAN card number डालने के बाद जो नीचे आया है एजेंसी, एचएसआर के लिए हमको एजेंसी सिलेक्ट करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो अभी यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ से भी आप सॉर्ट कर सकते हैं एजेंसी, लेकिन ये थोड़ा टफ जाएगा क्योंकि यहाँ पे एड्रेस वगैरह इतना रीडेबल नहीं है, ध्यान में भी नहीं आ रहा है। ओके, तो ईजीएस्ट वे आपको दिखाती हूँ वापस। इसी पेज पे लेफ्ट कॉर्नर पे जाएंगे, सर्च Adoption एजेंसी में ये मैप ओपन हो गया। यहाँ पे आपका स्टेट फाइंड आउट करना है, स्टेट के अंडर आपकी सिटी। डेमो देती हूँ मैं, मेरी, मेरा स्टेट है महाराष्ट्र, यहाँ पे मेरी सिटी नेम नहीं दिख रहा है तो मैं क्या करूँगी, मेरी नियर बाय सिटी डालूंगी पुणे। तो ये पूना के अंडर जो भी जितने भी Adoption एजेंसीज के नेम है वो सारे ओपन हो गए। ओके, इनके एजेंसी के नेम, डिटेल, एड्रेस, और यहाँ पे इन होम कितने बच्चे, अडॉप्टेबल कितने बच्चे, उनकी भी लिस्ट आ गई। आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर भी है, आप कॉल करके भी बात कर सकते हो। तो इसमें से एक एजेंसी आपके घर के नज़दीक वाली या तो आपके सिटी के नज़दीक वाली आपको सॉर्ट करके साइड में नोट डाउन करके रखनी है, क्योंकि वो हमें अभी वहाँ पे फिल करनी है। तो ये हम करते बैक। ओके, तो ये हम पेज पे वापस आ गए हैं। ओके, तो अभी जो एजेंसी हमने सॉर्ट करके नोट डाउन करी है अभी उसकी इंफॉर्मेशन फिल करनी है। टाइप भी कर सकते हो या तो यहाँ पे अभी आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए जो नोट डाउन की है। फॉर एग्जांपल मैंने की है बाल आशा ट्रस्ट, तो मैं सिर्फ उस पर क्लिक करूँगी, ऑटो फिल हो जाएगा। अभी नेक्स्ट पॉइंट है जेंडर। अगर आपको बॉय चाहिए बॉय पे क्लिक कीजिए, गर्ल चाहिए गर्ल पे क्लिक कीजिए। अगर आप नो चॉइस पे क्लिक करोगे तो इसका क्या मीनिंग है, आपके एज क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली उस स्टेट में जो भी तीन स्टेट आपने डाले हैं उस स्टेट में आपके एज ग्रुप का, आपके एज क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली उस एज ग्रुप का जो भी Baby अवेलेबल होगा, या तो बॉय या तो गर्ल, उस Baby के आपको प्रोफाइल आ जाएगी, है ना। वो होता है नो चॉइस का मीनिंग। लेकिन अगर आप स्पेसिफिक हो तो बेटर स्पेसिफिक ही रीज़न वहाँ पे सिलेक्ट कर दीजिए। अभी ये सिंगल सिबलिंग, आपको एक किड चाहिए, दो बच्चे चाहिए, उसके अकॉर्डिंगली चाइल्ड कैटेगरी फिल कर दीजिए। अभी हेल्थ स्टेटस में क्या है, normal, physical and mental challenged, mental challenged and physical challenged. Okay, तो ये जो चैलेंज्ड बच्चे हैं ये इतने भी चैलेंजिंग नहीं होते फिजिकली मेंटली, इनके थोड़े थोड़े इश्यूज होते हैं। वो आप वहाँ के रिप्रेजेंटेटिव जो आएंगे आपके घर एच एस आर के लिए उनसे भी बात करके सॉर्ट कर सकते हो, या तो पहले ही फ़ोन करके सॉर्ट कर सकते हो, या तो आपका जो भी डिसाइडिंग है उस पर क्लिक कर दीजिए। ओके, ये आ गया एज ग्रुप। अभी ये एज ग्रुप कैसे सिलेक्ट करना है, वापस यहाँ पे जाएंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में, तो ये आ गई पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे Cara ने दी रखी है एज क्राइटेरिया कैसे सिलेक्ट होता है। फिर भी समझा देती हूँ। अगर हस्बैंड का और वाइफ का एज की टोटल 90 इयर्स के अंदर होगी या 90 इयर्स, मतलब किसी एक का 90 नहीं, हस्बैंड और वाइफ के एज की टोटल 90 इयर्स के अंदर या तो 90 ये होगी तो आपको Baby आएगा 4 साल का या 4 साल के अंदर का। ओके, ऐसा होता है एज क्राइटेरिया। अगर आपका एज ग्रुप की टोटल काफ़ी कम है तो आपको Baby भी उतना ही छोटा आ जाएगा। तो अब पेज बैक कर देते कि तो हमने बैक किया, वापस पेज पे आ गए। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे वापस आपके एज क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली आपको उस पर क्लिक करना है। ओके, अभी स्टेट सिलेक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कोई एक स्टेट मत सिलेक्ट कीजिए, आपका एक खुद का स्टेट ले ही लीजिए। ओके, और उसके अलावा दो और स्टेट आपको सिलेक्ट करने हैं।
ऐसा मत सोचिए बहुत लंबा जाना पड़ेगा, कैसे जाएंगे, क्या करेंगे, उस हिसाब से नहीं होता। आप पूरा प्रॉपर स्टडी कीजिए। जो मैप अभी मैंने ओपन करके दिखाया था वहाँ पे आप प्रॉपर स्टडी कर सकते हो, ठीक है। और फिर तीन स्टेट तो सिलेक्ट करने ही करने हैं। क्या होता है, वेटिंग लिस्ट में जो आपका नंबर होता है उसके अकॉर्डिंगली ही आपको Baby आता है। तो तीनों स्टेट में वेटिंग लिस्ट नंबर अलग-अलग आता है आपको, तो शायद किसी स्टेट में कम आ जाएगा तो उस स्टेट से आपको जल्दी Baby आ जाएगा, ये उसके पीछे का रीज़न होता है। इन केस Baby की प्रोफाइल आने से पहले आपको अगर लगेगा कि कोई भी पर्टिकुलर स्टेट ले लो, मैंने सिलेक्ट किया है उसमें से आप, मैं बोलती हूँ गुजरात, वो स्टेट के नंबर मेरे इतने स्पीडली आगे जा नहीं रहे हैं। ओके, पहली बात तो पेशेंस बहुत रखना पड़ता है, लेकिन फिर भी नहीं जा रहे, आप अपडेट कर सकते हो। आप गुजरात छोड़ दो, वापस Form पे आ जाओ और एमपी सिलेक्ट कर लो। ओके, मध्य प्रदेश, ये हो सकता है। अभी यहाँ पे क्या करना है, रीज़न डालना है, फिर नीचे कैप्चा एंटर कर दीजिए और बस हो गया। सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। इतना आसान होता है Form फिल करना। ओके, अभी आप सभी को Form फिल करने के लिए ऑल द बेस्ट। फिर भी अगर आपको कोई भी मुश्किल आ गई तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डालिए, या तो मेरा mail Id दे देती हूँ, उस पर आप मुझे मेल कर दीजिए।
Wow, this is gonna be really easy.
I hope आपको ये मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो। Please like, share and subscribe to my channel, ताकि आप आगे के आने वाले व्लॉग्स भी अच्छे से देख पाओ। Thank you.